My first payment from YouTube. बड़ी खुशी फील हो रही है यार। देखिए, वैसे इस टॉपिक पर ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस मौजूद हैं, तो मैंने सोचा पहले तो मैं वीडियो नहीं क्रिएट करता हूँ, फिर बाद में सोचा कि भाई मेरे एक वीडियो से किसी को मोटिवेशन मिलता है तो मेरा क्या जा रहा है है ना। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है कि मेरी पेमेंट जो है वो कितनी आई है। साफ साफ बताऊंगा, ऐसा नहीं है कि भाई मोबाइल फ़ोन जाकर सर्च कर लो, ये कर लो, वो कर लो, ऐसा कुछ नहीं। साफ साफ बता दूंगा कितनी पेमेंट आई है और आपको पता भी चल जाएगा, हाँ इतनी पेमेंट आई है। एक एक रुपये का आपको बता दूंगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक अंदाज़ा बता दिया इतना आया है, फिक्स अमाउंट बताऊंगा जितना आया है, कैसे आया है, क्या क्या करना पड़ा इस अमाउंट के लिए, वो सारी चीज़ें भी बताऊंगा। बाकी अपनी दुखभरी कहानी नहीं सुनाने जा रहा हूँ। वैसे तो मैं पाँच साल से यूट्यूब पर हूँ, पर मेरी दुखभरी कहानी सुनने में किसी को इतना इंटरेस्ट नहीं है और ना तो किसी के पास इतना टाइम है और ना तो मुझे अपना वॉच टाइम बढ़ाना है कि मैं दुखभरी कहानी अपनी सुनाना शुरू करूँ। वॉच टाइम पहले से आप लोगों ने बहुत ज़्यादा दे रखा है। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से और भी एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी लेटेस्ट वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो देखिए, हर महीने की इक्कीस तारीख को, जैसा कि अदर यूट्यूबर्स ने भी आपको बताया होगा कि यूट्यूब पेमेंट ट्रांसफ़र कर देता है, अपनी तरफ से रिलीज़ कर देता है एडसेंस अपना जो पेमेंट होता है। यूट्यूब की पेमेंट एडसेंस में आती है और एडसेंस आपके बैंक अकाउंट तक भेजता है, तो वहाँ से वो इक्कीस तारीख को ट्रांसफ़र कर देता है। तेईस तक, तेईस तक इंडिया के शहरों के बैंकों तक ये पेमेंट पहुंच जाता है। अब बैंक में जो है एक फॉरेक्स डिपार्टमेंट होता है जो विदेश से आए हुए फंड्स को लोगों के खातों में ट्रांसफ़र करता रहता है उन पर लिखी डिटेल्स के अकॉर्डिंग। तो अब फॉरेक्स डिपार्टमेंट जो है पहली बार अगर किसी का पेमेंट विदेश से आया है तो वो रोक कर रखते हैं, होल्ड रखते हैं। फिर चाहे आपका एडसेंस का पेमेंट हो या फिर किसी और बंदे ने वायर ट्रांसफ़र के थ्रू आपको डायरेक्ट पेमेंट भेजा हो, वो आपके पेमेंट को होल्ड करके रखेंगे जब तक आप उनका रेमिटेड फॉर्म नहीं भरोगे। वहाँ पर आपको बुलाया जाएगा, मुख्य शाखा जो होगी आपकी बैंक की। ऐसा नहीं है कि आपके जो छोटे मोटे गांव में है या फिर आपके ज़िले के अंदर कोई भी बैंक है आप वहाँ पर चले गए, नहीं। वहाँ पर जब आप एडसेंस में अपने अकाउंट डिटेल्स डालोगे तो वहाँ पर आपको एक स्विफ्ट कोड डालना होता है और वो स्विफ्ट कोड जिस बैंक का होगा, लास्ट के डिजिट्स जो होंगे, तीन डिजिट्स होते हैं, उनसे पता चलता है कि वो किस शाखा का स्विफ्ट कोड है और उसी शाखा में जाकर आपको वो रेमिटेड फॉर्म भरना होगा। या फिर आपको ऐसा कहना होगा कि आप अपने बैंक वालों को जाकर ये बोलना होगा कि मेन शाखा में कांटेक्ट करिए और बात करिए उनसे, भाई क्यों पेमेंट उन्होंने रोक रखा है, और वो उस शाखा वालों को बोलेंगे कि आप एक रेमिटेड फॉर्म निकाल कर उस बंदे को दीजिए। या फिर आप डायरेक्ट जा सकते हैं अपनी मुख्य शाखा में और बोल सकते हैं कि सर मेरा एक पेमेंट आया था वो होल्ड है। ध्यान रहे आपको फॉरेक्स डिपार्टमेंट में जाना होगा, ये हर बैंक में मौजूद नहीं होता है, ये उस बैंक में मौजूद होता है जहां पर स्विफ्ट कोड मौजूद होता है। तो अगर आपके बैंक में स्विफ्ट कोड नहीं है तो आपके बैंक में फॉरेक्स डिपार्टमेंट भी नहीं होगा और जो बैंक के लोग होंगे वो बिल्कुल अंडू समझ सकते हैं आप, कुछ भी उनको नॉलेज नहीं होगा कि विदेश से पैसा किस तरीके से आता है, किस तरीके से नहीं आता है। तो मेरे बैंक वाले जो हैं इसी कैटेगरी में आते हैं। तो मैंने क्या किया कि मैं भाई हज़रतगंज लखनऊ गया सीधे सीधे, वहाँ पर जाके बोला सर मेरा एक पेमेंट है, यूट्यूब का पेमेंट है, एडसेंस का आया हुआ है, होल्ड है, देखिए क्या चक्कर है। तो मेरी पेमेंट जब भेजी गई थी 21 को तो वहाँ से रिलीज़ तो कर दी गई थी, बट यहाँ पर 23 को जब बैंक में पहुँची, बैंक ऑफ बड़ौदा हज़रतगंज लखनऊ में, तो उन्होंने एक मैसेज भेजा कि आपका पेमेंट रेमिटेड है। मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। बैंक वालों के पास गया तो बैंक वालों के भी समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि वो फॉरेक्स के बारे में उनको कोई भी जानकारी नहीं थी। वो लोग इतने दिनों से काम कर रहे हैं पर फिर भी उनको फॉरेक्स डिपार्टमेंट का कोई भी आइडिया नहीं था। मैंने बैंक के कस्टमर केयर से कई बार बात करी, उन्होंने भी कुछ क्लियर नहीं बताया, तो मैंने सीधे कुछ नहीं देखा और लखनऊ निकल गया। अब हज़रतगंज में जाकर वहाँ के बैंक वालों से बात की, उन्होंने रेमिटेड फॉर्म दिया, मैंने भरा, काम अपना ख़त्म हो गया, वहाँ पर जमा कर दिया। बोला था उन्होंने कि दो तीन दिनों के अंदर आपका पेमेंट आ जाएगा। और मेरे गांव में जो है प्रधानी का माहौल चल रहा है फ़िलहाल। उत्तर प्रदेश के सीतापुर ज़िले से बिलोंग करता हूँ। उनतीस तारीख को वोटिंग हुई थी, तीस तारीख को भाई पूरे ग्रुप के साथ हम लोग बैठे हुए थे, आपस में डिस्कस कर रहे थे अपना प्रधान जीतेगा या नहीं जीतेगा, क्या मैटर है। बाकी मेहनत पूरी तरीके से की गई, कन्नी छाप है, घर जिससे बनता है। तो महफिल में बैठ के हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर रहे थे कि भाई मेहनत तो हम लोगों ने बहुत ज़्यादा की है, पर अपना प्रधान जीतेगा या फिर नहीं जीतेगा, थोड़ा सा डाउट था। पर अचानक से ही मैसेज आया कि बैंक ऑफ बड़ौदा में आपके इतने पैसे क्रेडिट हुए हैं। मैंने देखा भाई अचानक से ये तो यूट्यूब का पेमेंट है, पाँच साल के बाद जब यहाँ किस्मत खुल सकती है, मतलब कि अपनी किस्मत पर ललिता मैया मेहरबान है। तो अब उस मैसेज के वजह से कई सारी उम्मीदें जगी, क्योंकि उस महफिल में मैं बैठा था और वहाँ पर सबके सामने अचानक से वो मैसेज आया, कई सारे लोग वहाँ पर बैठे थे तो देखा, बोला मैं बन गया प्रधान। तो कई सारे लोगों की उम्मीदें भी वहाँ पर जग गई अचानक से कि भाई एक चोर प्रधान है जो लोगों को बहुत ज़्यादा तंग करता है गाँव में फ़िलहाल, और हम लोगों ने जिस बंदे का सपोर्ट किया है वो एक ईमानदार प्रधान है। उम्मीद है उनसे बहुत सारी पढ़े लिखे बंदे हैं, गाँव का विकास करेंगे और इधर चैनल का भी विकास हो रहा है अपने। तो फाइनली यहाँ पर मेन मुद्दे पर आते हैं कि हमारी पेमेंट कितनी आई है। तो अगर हम अपने पेमेंट की बात करें तो ये यूट्यूब के गाइडलाइंस के खिलाफ है, यहाँ पर मैं आपको नहीं बता सकता। बट हाँ, यहाँ पर मैं एक चीज़ आपको बता सकता हूँ कि आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर मैं साफ साफ सबको बता सकता हूँ। एक मई को जो पोस्ट पड़ा होगा उस पोस्ट पर जितने भी पैसे लिखे होंगे, एक एक रुपये, मतलब जितने आए हैं टोटल उतने रुपए मैं लिखकर वहाँ पर पोस्ट कर दूंगा साफ साफ, और उस पोस्ट पर आप देख सकते हैं कि कितने रुपए आए हैं और वहाँ पर आपको साफ साफ पता भी चल जाएगा एक मई को जो पोस्ट गया होगा उस पोस्ट पर। पर इंस्टाग्राम की आईडी है Anoop Singh underscore A S K, वरना आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है वहां से भी जा सकते हैं इंस्टाग्राम पर। बाकी इंस्टाग्राम पर जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि फ्यूचर में आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियोस को मिस ना कर सके। और हाँ, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो ज़रूर कर लेना क्योंकि वहाँ पर भी परमानेंट नए नए अपडेट्स आते रहते हैं। ओके गाइस, मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।